Welcome to Pooja's kitchen treasure of food. और आज हम बहुत ही Tasty और बहुत ही सिंपल डिश बनाने वाले हैं जो कि आपको खा के मज़ा आ जाएगा। तो चलिए आज की डिश शुरू करते हैं। में अगर आपका आटा बच गया हो गूंधा हुआ और आपका मन ना हो रोटी खाने का, तो आपको ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करनी चाहिए। आज मेरे भी लंच में थोड़ा आटा बच गया था, तो मैंने सोचा इसका रोटी की बजाय कुछ और नया बनाया जाए और क्यों ना ये रेसिपी आप लोगों के साथ भी share की जाए। डिनर में यहाँ पे मैंने जो मेरा बचा हुआ आटा था उसकी लोई ले ली है, इस तरह से लोई बना ली है। हमें इस रेसिपी के लिए बिल्कुल पतली लोई बनानी है, बिल्कुल पतली रोटी हमें इसकी बनानी है। अगर आपकी रोटी बच गई हो तो उससे भी आप ये रेसिपी बना सकते हैं। तो आप देख सकते हैं हमने तवा रख दिया है गैस पर और अब इस पर हम रख देंगे अपनी चपाती। इसको सिकने देंगे। ये लीजिए हमारी चपाती सिक चुकी है और चलिए अब बाकी की तैयारी करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम अपनी दही तैयार कर लेते हैं। दही में हम कुछ मसाले मिला रहे हैं। मैं मिला रही हूँ टेस्ट अकॉर्डिंग नमक। यहाँ पर थोड़ी सी मैंने पान मेथी ली है और इसको थोड़ा सा क्रश करके डाल देंगे और साथ ही इसमें हम डाल देंगे धनिया पाउडर 1/4 टीस्पून, लाल मिर्च पाउडर हमने लिया है ½ टीस्पून और थोड़ी सी हमने डाली है इसमें हल्दी कलर के लिए। अगर आपको अच्छी नहीं लग रही हो तो आप इसे हटा भी सकते हैं। यहाँ मैंने हाफ स्पून जो अमचूर पाउडर डाल दिया है, हाफ स्पून ही मैंने इसमें काला नमक डाल दिया है। साथ ही मैं डाल रही हूँ इसमें काली मिर्च आधा चम्मच और यहाँ पर मेरे पास है भुना हुआ जीरा जो मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच। तो ये सारे मसाले हमें एकदम अच्छे से मिक्स कर लेने हैं। यहाँ पर हम अपने Paneer को तैयार कर लेंगे। तो ये दही जो है ये हमने इसमें बाउल में ले लिया है। आप इसमें कोई भी सारे जी जो घर पर अवेलेबल इंग्रेडिएंट है उनके साथ इसे बना सकते हैं। मैंने यहाँ पर घर का ही Paneer लिया है। मैं आपको इसीलिए कपड़े से भी मैंने इस Paneer को इसीलिए नहीं निकाला है, मैं आपको दिखाना चाह रही थी कि ये Paneer जो है मैंने घर पर ही बनाया है। ये जो Paneer हमने घर का बनाया हुआ लिया है और इसको हम इस दही के अंदर बिल्कुल अच्छे से मैरिनेट करना है। हमें इसे दही के अंदर इसे एकदम अच्छे से हमें मिक्स करना है।
आप जो आपके पास अवेलेबल हैं इंग्रेडिएंट उनके साथ आप बना सकते हैं बहुत आसान तरीके से। इसे ढककर रख देंगे और चलिए अब इसकी स्टफिंग तैयार करते हैं।
यहाँ पर
आप देख सकते हैं मैंने पैन रख दिया है गैस पे। गैस की फ्लेम हम थोड़ी तेज़ कर लेंगे ताकि हमारा पैन जल्दी गर्म हो। ये हमारा पैन गर्म हो चुका है और मैं इसमें डाल रही हूँ 1 चम्मच ऑयल। साथ ही हम इसमें थोड़ा सा बटर डाल रहे हैं। अगर आपको बटर, आप हेल्थ कॉन्शियस हैं और बटर नहीं डालना चाहते हैं तो इसको स्किप कर सकते हैं। तो फ्रेंड, अब हम वन बाय वन हमारे सारी जो हमने वेजिटेबल प्याज लिया है, एक प्याज है और इसे मैंने बारीक काट लिया था।
यहाँ पर।
तो ये लीजिए हमारे प्याज जो हैं भुन गए अच्छे से। और यहाँ पर मैंने ये गाजर ली है जिन्हें मैंने जूलियंस में काट दिया था, इसे भी इसमें डाल देंगे अच्छे से। और साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ मटर, और इन्हें हमें हाई फ्लेम पर कुक करना है क्योंकि हमें ये सब्जियाँ क्रंची इनका टेक्सचर चाहिए। साथ थोड़े से Sweet corn भी थे तो वो भी कहा कि आपके पास जो भी वेजिटेबल अवेलेबल हो आप उससे ये रेसिपी बना सकते हैं और आपकी भी रेसिपी बहुत ही Tasty बनेगी। तो ये लीजिए हमने जो वेजिटेबल्स हैं सारी वो कुक कर ली अच्छे से। और यहाँ पर मैंने लिए हैं 3 बॉयल्ड आलू जिन्हें मैंने मैश कर लिया था, इसे भी हम इसमें डाल देंगे और इन्हें हम थोड़ी देर के लिए कुक कर लेंगे ताकि सब्जियां और आलू जो है अच्छे से मिक्स हो जाए। ये हमारी सब्जी और सारी सब्जियां अच्छे से मिक्स हो गई है। मैंने इस पे ऊपर से धनिया डाल दिया, साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ नमक। नमक हमें देख के ही डालना है क्योंकि हमने जो Paneer में डाला है नमक, तो इस चीज़ का हमें ध्यान रखना है। Paneer भी मैरिनेट करते समय हमने उसमें नमक डाला था तो नमक हमें देख के ही डालना है। तो ये Paneer जो है हमारा अच्छे से मैरिनेट हो चुका है और अब ये भी इसमें हम डाल देंगे। इस समय मैं आपको बता दूं कि मैंने गैस की फ्लेम बिल्कुल लो कर रखी है क्योंकि मसाले कई बार जो है जल जाते हैं। तो लग रही है हमारी कलरफुल स्टफिंग बिल्कुल। यहाँ पर इस रेसिपी में बहुत ही Tasty और थोड़ा सा चाइनीज़ लुक देने के लिए मैं इसमें थोड़ा सा डाल रही हूँ Soya sauce. ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो डालें और नहीं तो आप इसे हटा सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हमने मिक्स कर ली और अब इसमें बहुत ही अच्छा चटपटा टेस्ट लाने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ सोया, इसमें डाल रही हूँ मैं Tomato sauce.
ये बिल्कुल अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। गैस की फ्लेम मैंने इस समय हाई कर दी है ताकि इसमें जो मॉइस्चर है वो सारा हट जाए। तो ये लीजिए, हमारी स्टफिंग तैयार है और अब इसको हम ठंडा होने देंगे।
पर आप
देख सकते हैं मैंने एक कढ़ाई ले ली है बड़ी सी। इस करेंगे तो इसे मैंने हाई फ्लेम पर ढक कर रख दिया है प्री हीट के लिए।
जब तक
हमारी कढ़ाई प्री हीट हो रही है, हम अपनी रोटी तैयार कर लेते हैं। स्टफिंग भी हमारी एकदम ठंडी हो गई है। आप देख सकते हैं मैंने जो चपाती है उसे ढक के रखा था और अभी जस्ट आपके सामने ही खोला है। ढक के हमने इसलिए रखा था इन चपाती को ताकि हमारी जो चपाती है नरम बनी रहे। अगर आप चाहें तो इसमें सॉस डाल सकते हैं और नहीं तो बिना सॉस के भी इसको बनाएं, बहुत ही Tasty लगेगा ये ब्रेकफास्ट। आप बहुत आसानी से बच्चों को लंच या डिनर में भी शामिल कर सकते हैं। ये देखिए, एक साइड से हमें इस तरीके से लगा लेनी है अपनी स्टफिंग। और यहाँ पर मैंने थोड़े दिन पहले पिज़्ज़ा बनाया था तो मेरे पास मोज़रेला चीज़ रखा हुआ था, तो ये मैं इसमें यूज़ कर रही हूँ आज। अगर आप चाहें तो इसमें डालें और अगर आपके पास चीज़ नहीं है तो इसके बिना भी आप ये रेसिपी बना सकते हैं। जितना आपको पसंद है उतना आप चीज़ डाल लीजिए। और यहाँ पर हम थोड़ा सा पानी का ब्रश लगा देंगे ताकि हमारी ये रोटी जो है खुले नहीं एक साइड पे। और इसको हम कर देंगे इस तरीके से फोल्ड। ऐसे ही बाकी जो चपातीज़ हैं उनको भी रेडी। तो ये हमारे चपाती जो है हमने रेडी कर ली है और इस तरह से मैंने स्टील की प्लेट ली है, इस पर रख देंगे इसको। मैंने दो चपाती अच्छे से गर्म हो चुका है और इसमें हम रख देंगे स्टैंड और इस पे हम ये चपाती वाली प्लेट रख देंगे और इसे अभी ढक कर हम 15 मिनट के लिए बेक होने देंगे।
हमारा पैन
लगभग 10 मिनट हो चुके हैं, तो हम चेक कर लेते हैं। हमारे tacos जो हैं काफ़ी अच्छे। अब इसमें मैं थोड़ा सा बटर लगा रही हूँ ताकि ये बहुत ही अच्छे और सॉफ्ट बनकर तैयार हो। अगर आप चाहें तो इसमें बटर, गार्लिक बटर जो है वो भी लगा सकते हैं, उससे भी बहुत ही Tasty लगते हैं। तो ये हमने लगा दिया है बटर और अब लगभग 5 मिनट के लिए हम इसे हाई फ्लेम पर और बेक होने देंगे। लीजिए, हमारे tacos बिल्कुल रेडी हैं। गैस मैंने बंद कर दी है और थोड़ी ये प्लेट जब ठंडी हो जाएगी तो हम इसे निकाल लेंगे। ये tacos निकाल लिए हैं और अब मैं इसे कट कर रही हूँ। अगर आप चाहें तो इसे कट करें, नहीं तो ऐसे भी परोस सकते हैं।
ये देखिए चीज़ बिल्कुल खुल के इसमें दिखाई दे रही है। हमारे tacos तो बहुत ही Tasty लग रहे हैं। इसी तरह से बाकी जो है उसे भी कट कर लेंगे। ये देखिए कितनी अच्छे से चीज़ दिखाई दे रही है इसमें। ये देखिए हमारे tacos रेडी है और हमने इसे सॉस के साथ सर्व किया है। देखिए कितने Tasty लग रहे हैं, एकदम अच्छे से जो है चीज़ बिल्कुल अच्छे से मेल्ट हुई है और मसाला जो स्टफिंग है वो भी इसमें अच्छे से।
भरी हुई।
मेरी इस तरह से जो मैंने आटा यूज़ किया है बचा हुआ उसको यूज़ करने का ये तरीका अगर आपको पसंद आया हो तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और याद से कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपके tacos कैसे बने। मिलते हैं और एक इंटरेस्टिंग सी डिश के साथ। Thank you.